हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी YouTube channel LWD Job में। National institute of technology Raipur, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान रायपुर से vacancy आई है शिक्षा सहायक की। सबसे ज़रूरी बात यह है कि ईमेल के माध्यम से आप लोगों को इसमें आवेदन करना रहेगा और last date जो है वो आज की ही है, शाम पाँच बजे तक आप ईमेल कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर एप्लीकेशन फॉर्म भी दिया गया है, नोटिफिकेशन हम चेक करेंगे। तो चलिए फटाफट से जो है बिना समय गवाए, क्योंकि शाम पाँच बजे तक ही जो है आवेदन कर पाएँगे, जो भी कैंडिडेट इच्छुक हैं तो वो आवेदन करें। सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आए, national institute of technology Raipur, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान रायपुर। इसमें जो है आप जैसे ही नीचे आएँगे अनाउंसमेंट सेक्शन में, आ, आपको अगर नज़र नहीं आए तो रीड मोर पर क्लिक करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर पाँच जुलाई 2024 का आपको मिलेगा विज्ञापन, recruitment notice for temporary faculty, teaching assistant and part time faculty. Last date of submission of application by email. Email के द्वारा ही जो है आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कराना है आज की ही date में। तो फटाफट से जो है इसको ओपन करके सारी चीज़ें जान लेते हैं। चार जुलाई को ही जो है विज्ञापन आया है और केवल पंद्रह जुलाई तक ही जो है ये यहाँ पर फॉर्म मांगे गए हैं। अस्थायी फैकल्टी शिक्षा सहायक अंशकालीन फैकल्टी की अस्थायी भर्ती 15 जुलाई 2024 को 5 बजे तक ही रहेगा। ये एप्लीकेशन फॉर्म है, अलग से एप्लीकेशन फॉर्म भी जो है दिया गया है, हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया गया है, आप लोग जैसे भी देखना चाहें। सैलरी काफ़ी अच्छी है, टेम्प्रेरी फैकल्टी है, फिर भी सैलरी जो आप देख सकते हैं सेवनटीन थाउजेंड जो है सबसे हायर यहाँ पर सैलरी है। यहाँ पर जो है सबसे पहले देखें departments humanities and social science, इसमें दो एरिया हैं, value education and yoga and health. अगर आपने MASTER DEGREE psychology से किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने MASTER DEGREE या एमएससी योगा से किया है, एमए किया है या एमएससी किया है योगा से फर्स्ट डिवीजन के साथ में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने पीएचडी भी किया हुआ है तो उनको जो है यहाँ पर प्रेफरेंस मिलेगी। IT के लिए बीई बीटेक एमई एमटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, पीएचडी जो है इसमें मांगा गया है। मैथमेटिक्स के लिए एमएससी या पीएचडी, फिजिक्स के लिए पीएचडी चाहिए फिजिक्स में। कंप्यूटर एप्लीकेशन के लिए एमसीए वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीई बीटेक एमई एमटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, सभी में फर्स्ट डिवीज़न ही चाहिए। यहाँ कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में भी अप्लाई कर सकते हैं। केमिस्ट्री के लिए अप्लाई करना है तो आपके पास एमएससी होनी चाहिए फर्स्ट डिवीज़न के साथ में और पीएचडी भी होनी चाहिए।
तो ये आप देख सकते हैं, अगर आप कहीं पर भी आवेदन करना चाहें। एक कैंडिडेट का कहना था बायोटेक्नोलॉजी की vacancy आती है तो बताई जाए, तो यहाँ पर vacancy है M Tech and PhD in biotechnology, या फिर इसके समकक्ष जो है एमएससी आपने पीएचडी के साथ किया है तो आप जो है इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, केवल MASTER DEGREE आपकी psychology में है या फिर आपकी किसी भी सब्जेक्ट में है तो योगा हेल्थ के लिए। केवल MASTER DEGREE आपकी psychology में या फिर MASTER DEGREE जो है योगा में है, एमएससी योगा में है फर्स्ट डिवीज़न के साथ में, तो आप इस डिपार्टमेंट के अंतर्गत वैल्यू एजुकेशन और योगा एंड हेल्थ में अप्लाई कर पाएंगे। तो ये एप्लीकेशन फॉर्म मैंने आप लोगों को बता दिया। एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करेंगे, तो जब आप अनाउंसमेंट सेक्शन में यहाँ पर विज्ञापन देखते हैं, इसको ओपन करके, तो ये नोटिस आपको देखने को मिलेगा जिसमें क्वालिफिकेशन चेक कर लें और नीचे है एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर क्लिक करके और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लें। ठीक है, और आप लोगों को मेल करना है, ये आप ध्यान में रखें। ईमेल एड्रेस जो है यहाँ पर आपको मिल जाएगा सबसे ऊपर, registrar at the rate N I T R R dot A C dot in. तो जो भी इच्छुक कैंडिडेट हैं आवेदन करने के, तो जल्द ही आवेदन करिएगा, ज़्यादा समय नहीं है। Thank.